आउजब बिल्लाही निशेटवान दुराजीम बिस्मिल्ला इरहमान इरहीम अल्ला के पात नाम से हम एक सेशन का आगास का रहे है जिसका बनियादी फिलोस्पी होई है जो काफी भी CEO और इसका बनियादी अब्जेक्टिव है कि मैनेजमेंट और स्की सर्विस है वर्स इसका बनिया आप पैदा कर घर जिंदों में तो इसके लिए हमारे डिफ्रेंट स्पीकर से हमने इनको इनको इन्वाइट के हैं लेकिन को कि सिच्वेशन पाक्सान पर ग्लोबली कुरोना वाइरस की वज़ा से प्रेट हुई है तो हमने इसको अपना हमने सोचा कि हम इसको आज की जो शक्सियत है इनका तारुफ दो तरीके से है एक तो हीजा वन आफ टॉप सीयो इन पाकिस्दान इन इस ओन फील्ड मैक्स पाब्रिसा जो के एक दा कंसर्चंट के और जो के हिप्नो थेरपिस भी है और दा कंसर्चंट एक कंपनी है जिनका बन्यादी फिलास्पी है स्टेंथिंग अपीपल और कंपनीस असवेल और सेकंड जो इस मैं टीचर इस मैंटो तो इन से हम बलकम करते हैं सर्थ थैंक यूवरी मुल्च तो और यू कि अंडिस्टेंड और सिनेरियो राइट नो इन पाकिस्तान ग्लोबल एस वेल जो के करोना वायरस की वज़ा से चल रहा है तो हमने आपको जर्मत्वीर भी हमने आपने होसला नहीं आरा लोगों ने का इसको अजास लाइन फेस्ट को आपने कर रहे थे इसको बंद कर दो फिर मैंने सजेस्टिन किया लोगों से रिक्वेस्ट किया कि वाय नोट वी केन गो टाट एक बैनिफिट ऑफ टे जो कि पुष्ट मिल है जिसकत एक गलोबल लेवर पे एक वायरस की वजा से उसकी जो इंपक्ट्स हा रहे हैं तो एक नोगिक इंपक्स हैं इक साइकलोजिकल इंपक्स हैं तो फियर है बहुत बड़ा वो पैनिक है वो स्ट्रेस है और इंग्जाइटी है और डिप्रेशन ह ककि शीरेंडियो को का किसे देख रहे हैं और लोगों को क्या गाइड करेंगे कि वह स्ट्रेसे ने ज fraction करें अभाइट निकले इस है być कि मेरा ख़ूल थे कि बोक्त confessed व्रोण लेकिन उनको मैनेज करणा इंसान के बस में और उसका मैनेज करने का तरीका में दे दिया गया है और अगर हम हेल्दी हैं तो फिर भी हम अपने आपको आइसलेट कर लें ताकि हमारी किसी केरियर से मुलाकात ना हो क्योंकि इनसानों से इनसानों में जाना है तो मेरा खाल है कि पाकिस्तानी कौम के लिए बहुत जबरदस्त एक उपरचुनिटी है कि वो डिस्प्ले करें कि वो कितने और्गिनाइज कितने सिस्टेमाटिक कितने रिस्पॉंसिबल सिटिजन्स हैं क्योंकि इस सिर्फ मेरी जिम्मेदारी नहीं है कि मैं अपनी आपकी इफाज़त करूँ मेरी वज़ा से परी ओन की जिम्मेदारी कि मेरी कौम सकती क्योंकि मॉल्टिप्लायर वेफक्ट हर बंदा हम मेंसे मल्टिप्लायर मैं समझताँ हूं कि बड़ा अच्छा मौका मिला पाकिस्टानी कॉम को की निस्प्ले कर सके की यह जैस की self isolate we can self take distance social distance we can self be more organized we can start washing our hands we can start seeing to it that हमारी वज़े से किसी को दिक्कत पैदाना हो अगर हम बाहर भी जाते हैं बादार भी जाना पड़ता है मजबूरी है तो हम social distance maintain करें तो मैं समझता हूं यह एक opportunity है हमारी कौम आइस्दा हैसा हम बहुत सुखी होगए थे और चूंकि हम सुखी होगए थे तो बहुत सारी चीज़ें हम वाइलेट भी कर देते थे हम ट्राफिक इसको केरियर चाहिए करोना वाइरस को और अगर हम इसके लिए केरियर नहीं बनेंगे तो करोना वाइरस डिफीट हो जाएगे हाँ जी बिल्कुल इसको ब्रेक करना चेन को ब्रेक करना इसको कैरियर चाहिए अगर कैरियर से हम इसको सफोगेट कर देंगे तो यह सफोगेट हो जाएगा तो यह हमारे बस में है यह हो सकता है मैक्स एक मुझे बताईए कि इस वक्ते यह आपने सारे जो चीजें बताई हैं पिसिकली प्रिवेंटी मेयर्स हैं जो कि फिजियालोजिकल लेवल पर ने कि फिजिकल कांटेक्ट आद होना डिसेप्लनाइज होना इसका जो साइकलोजिकल इंपक्ट है जो सब्सकत पैनिक क्र कि इस कि मैंज करें पहली बात तो यह कि मेरा खैल है कि हमें फियर इसलिए क्रियेट हो रहाए कि हमें लगता है कि हम कुछ करनी सकते हमारे बस में नहीं है मतलब हम एमेजन कर रहे हैं कि हम helpless ने लेकिन बात ये अगर मैंने जो आपसे preventive बातें की अगर हम वो सारे काम करने के लिए तियार हो रहे हैं तो हम overwhelm नहीं होंगे इस disease से हम इस disease से उसी सुरत में overwhelm होंगे कि हम अपनी इफाज़त ना करें हम disorganize रहे हम कहीं नहीं हमने parties भी करनी हैं हमने इसमें गुंजाइश नहीं है ना फिर की तो यह एक situation है situation को हमने manage करना fearful से नुक्सान ही होता है कि when we become fearful we become paralyzed we cannot take any action and as soon as we mobilize to take action then the fear goes away because we know it is now in my control that it doesn't spread यह दो चार पांच हफते की बात है अगर हम इसमें organize रहते हैं इसमें हम discipline रहते हैं इसमें इसको face करते हैं इसमें अपनी social distance maintain रखते हैं और जैसे सरकार हमें कह रही है वैसे हम देखें यह हमें ना इस वक्त एक जो एहम बात सकें अगर एकदम स्पाइक कर जाएंगे और बहुत जादा लोग मरीज बिमार हो जाएंगे तो hospital पर पास इतनी गुंजाइश नहीं है कि वो जो जिनको जरूरत है आईसे यूज की यहां ventilators की उनको महिया कर सकें और अगर हम इसको flatten out कर देंगे तो facilities available रहेंगी लोगों के लिए उन लोगों के लिए बहुत कम percentage है जिनको आईसे यू में जाने की जरूरत पड़ती है दो कर देते हैं तो इंशालला वी एबल तो राइट इस वरी वरी सुक्सेस्फफुली इस नो नीड तो बिए फिर्फूर्ट मुझे नेक्ट क्वेस्टन आप से यह करना है यह तो आपने बता दिया कि यह साइक लोजिक वेलोजिकल प्रिवेंटी मैजर्स है मुझे बता है आज का एक स्ट्रेडिजी है बहुत जादा लोग जैसे ही पैनिक हुआ फिफ्टी यर्स प्लास तो गौर्ण्मन ने वैसी पबंदी लगा दी कि आप घर पेटके काम करें जो खवातीन उनको भी का कि आप घर पेटके काम करें कराची तो आप बांद हो चु वत रधिजीं लगा हों है आज अजो है उती थे अपरारीड को चोट लगात मेरे अधन्या करें प्र inhib को जाता है जब मुझे टाडेक्क हो जाता है जब मुझे heart attack हो जाता है तो लोग मेरी family मेरे दोस्ताबाब गालिबन मेरे पैर के fracture को भूल जाएंगे और मुझे cardiologist के पास heart specialist के पास ले जाएंगे तो priority इस तरह सेट होती है अब ऐसा है कि हमारे पास priority है कि क्या पाकिस्तान की majority of population जो है है वो corona virus से infect हो जाए या हम एक वक्ती तोर पे लोगों को उनके घरों में बंद कर दें जेलों में बंद करने से तो हम रहे हमारे पास facility नहीं है हम यह कह रहे हैं जी self isolation कर लें यानि अपने आपको अपने घर में पैदा बंद कर लें ताकि आप carrier ना बने इसके तो यह वक्त कुर्बानी देनी पड़े गी आखर चाइना के लोगों ने दिया और आज चाइना सबसे जादा एक ऐसा मुलक है जहां सब लोग जाना चाहरे हैं क्योंकि वहां वायरिस नहीं अब और नए केसिस नहीं आ रहे हैं पर आज कोई एक नया केस आया है लेकिन वह भी कोई foreigner है जो वहां आया है उनके अपने लोग खत्म होगें केसिस वो सारे हस्पिताल बंद कर दिए लोग ह हथ़ारों के सबस्याब से जहाजों में बैटके उपने अपने अपने जगा वापस जा रहे हैं जो डॉक्टर सारे वालटीर करने गया थे तो कुर्बाड़ देनी पड़ती है हर वर्थ वाइल गोल के लिए कुर्बावनित दीनी पड़ेगी और ये कुर्बाणी हमें दे कर सके हैं कई हफ़ते गुजारा कर सके मैं समझता हूं पाकिस्तान में खुशाली है लेकिन खुशाली की डिस्ट्रिबूशन बहुत अनीक वैल है तो एक अच्छा मौका मिला हमें कि जो डेली वेजर्स हैं जिनको रोज़गार नहीं होगा उनका भी हम ख्याल रखें उसके भी कोई organization को leadership को mechanism तयार करें कि हर एक घर चुला जल सके जब जब के लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है तो वी एज नेशन मस्ट थिंक beyond ourselves and see to it कि हमने इकटे इसमें से कैसे गुजबना है यह पाकिस्तान की बात हो रही है किसी class की या किसी मजभ की या किसी religion की बात नही हो रही है यह nation की बात हुई है और मेरा खाल है बड़ा अच्छा में मौका मिला है कि हम इसमें पूरी जोर शोर से शामिल हो और कुछ नकुछ इसका तरीका निकाले और अपने आप और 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 गनाइस करें सब्सक्राइब को भी कैटर किया अपने जवाब में के जो पाकिसानी इस वक्त जो जो डेली वेज़ेसर हैं जो उनके पास मीन्स नहीं हैं रिसोर्स नहीं हैं कि दूसरी class जिनके पास abundance रहे तो उनको take care coming to the other part of my talk है वो यह कि CEO की क्या competence होती है कि किसी अदारे को successfully and effectively run कर सके what are the core competence is अच्छा बात यह किसी भी मेरे नजदीक अब फ़लस्फ़ा भी इसमें आजाएगा किसी भी CEO के लिए यह जो है सोचना बहुत जादा जरूरी है कि वह अपने लिए पहले define करे कि why I'm why am I in this business कि मैं इस काम में हूँ क्यूं और एगर वो यह सोचता है कि एस काम में इसलिए हूँ कि इसमें profit बहुत जादा है तो मेरे खया है कि वो employed कर जाएगा अगर वो यह सोचता है कि सर्व करने के मौके जादा हैं humanity को सर्व करने के मौके जादा हैं eccैर रोल्र्टै क को सर्व करने के मौके जादे हैं एक एक कम्यूनिटी को और्गनाइज करने के मौके जादे हैं तो फिर वो बिजनस सर्वाइब और थ्राइब करेगा क्यूंकि बिजनस has to be bigger than yourself and the purpose of business is not to accumulate wealth but the purpose of business is to see to it that quality of life of people is enhanced whether they are your customers or your employees or your shareholders and of course it is your employees who will actually help you enhance quality of people if our customer if my employees if I'm a CEO now if my employees are not treated well if they do not understand why we are in this business and if they only think that Max Babri or Makbool Babri is in this business because he wants to do profit maximizing then how could their heart and soul be in this business so a CEO has to be empathetic a CEO has to be visionary person a CEO has to be a very good communicator a CEO has to take people along CEO has to earn loyalty loyalty is but I want to carry everybody along and that is why people should feel yeah okay I want to work with Ijaz N saw or Max Babri so CEO is a contemporary quality quality delivery कुर्बानीं करने का जजबा होना चाहिए जूरत होनी चाहिए कुछ कोई भी worthwhile goal , जेस beetje मैनए पहले भी गुजारश की But if it comes to a disagreement, then he takes a stand and says, okay, I am taking this decision and some of you, I will explain to you, some of you might not understand, but please allow me to take this decision, take people along but make a decision. And also, has the capacity, पुराने जमाने के लिडर के जमाने में का जाता था के एक दहा मुझ कारती गालती हो यू निया, I think that's a bad leader. Knowledge is continuously being showered at us, wisdom is expanding itself. So, if we have more, if we become more knowledgeable and if we become more wise, it is all right to revise your decision and go back and say, yes, I made a mistake and we human beings, we made a mistake, but my intention was correct. Sir, कहते है किसी भी CEO की सक्सक्स का होती है, किसी कंपनी की, वो उसकी पिसी की तीम के साथ होती है, आजकल वो एक कृस्माटिक लीडर्शिप का मॉडल भी चेंज हो का है, आजकल मॉडल है टीम, लीडर्शिप का मॉडल जो है, what is the importance of winning teams in the organizations and especially, what is the role of team to make them responsible and accountable for the results they produce? No, but Ijaz, you are absolutely right on Onsport that CEO is a conductor, he is a conductor of a music orchestra and the orchestra actually plays the music, the conductor just guides it and coordinates it and facilitates it and sees to it that everybody has the right instrument, everybody is well coordinated, everybody can play and we call our workshops that we call, we call them symphony workshops and we call them symphony workshops because we are about coordinating people to do bring out their best, pulling their resources, pulling their energies, but yes, charismatic leader is also important because we must be able to influence people, we must be able to fire them, we must be able to motivate them, we must be able to create enthusiasm in them, yes, we must be able to help them recognize that the way I look at this, you help me make this vision even better, so it becomes everybody's vision, vision has to be shared vision, vision can't be just the CEO's vision, it has to be everybody's vision. shared vision, it has to be a shared vision, because if it's not shared vision, people cannot take ownership, اگر ان کو صرف یہ پتا ہے کہ اس کام سے صرف مقبول باب بابری کی family اور اس کو ذاتی دور پر فائدہ باقی لوگوں کو کوئیسی کو کوئی فائدہ نہیں ہے, they will not be motivated, they should be able to say کہ میکس بابری کو چاہے فائدہ ہو رہا ہو یا نہ ہو رہا ہو, یہ یہ انشور کرنا چاہتا ہے کہ میرے بچوں کی سکول کی فیس, اچھے سکول کی فیس ہر سال ہر مہینے وقت پہ جاتی رہے گی. سر اسی طرح مجھے یہ بتائیے گا کہ جو CEO's کی آپ نے جو بات کی ہے, اس کے اندر ایک لفظ آپ نے بولا ownership کا. What is the role of ownership? کیونکہ اس وقت کا جو organization کے اندر جو number one issue ہے, CEO's کی سب سے بڑی pain ہی ہے کہ یار لوگ تو ہے ownership نہیں لیتے. How we can create ownership culture in the organization? I think a very interesting question. I'll tell you a little challenge. I'll tell you a little bit of a challenge because you have a bad relationship. We have been in universities together. So, I'll talk to you about it. Look, ownership, which is a gain, it's not a demand. It's a respect. Yes, it's a respect, love, loyalty, it's a gain. It's not automatic that I have a bad hair or I have a lot of money. So, people will do my respect or will accept my things. People must be able to see how my doing a great job will benefit me. And why this objective of this company is bigger than my personality. because the CEO must be able to demonstrate. The CEO must be able to show to people that this is my business and I want this to be our business and as my business I take charge. I know every task. I can go and replace anybody if somebody needs to go. I mean, I'll give you an example of a university in Sweden where I was teaching that if the receptionist is the most important person. If the receptionist wants to go to the washroom and she's sitting outside the vice chancellor's office, she would probably on an intercom say to vice chancellor, John, I need to go, I need to take a comfort break for two minutes. John will say, okay, can you hang in for two minutes, three minutes? I'm on an important call. Let me finish this call. Then you go and I come and sit at the reception. That's leadership. Wow. Because reception has to be manned every time, every moment because every, the whole university communicates through the reception. So that's every, this is everybody's task. It is not only a receptionist task. Similarly, no, whatever is done, people are there to help me. Please never ever consider people as less dignified than yourself. So they are not servants. Employees are not servants. Actually a leader is a servant. The biggest servant in an organization is a CEO. And we, we are now talking about servant leadership. The new concepts are in agile are servant leadership concepts. So servant, the leader is the biggest servant. Sir, certainly for us that is a development. sir, sir, what we do about this one is, one of the things we ask about our leadership is that we have to do. And our leadership is a leader's associated with the competence of our CEO. And our leadership is so important. One is, I tell you that it's a career that we can change our leadership. Uh, next level big question. So that's why it is, I tell you. यह वाट इस अंक्रिशनल लव और वह प्रश्च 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 प मैं एक बड़ी इंट्रेस्टिंग आखको एक्जामपल देता हूं चलें इसलाम मुस्लमानों के हवाले से बात कर लेते हैं कि एक बंदा है वह बहुत तेजी से मोटर साइकल पर जा रहा है और उसके फॉर्ट प्रसेस यह हो ट्रैफिक रेड है यह रेड लाइट आगी है ले मैंने यह रेड लाइट अभी क्रास कर जाता है क्योंकि मेरे नमाज कजा हो जाएगी मैंने मस्जद में पहुंचना है इंटाइम तो मैंने इस मेरे दिर में बात या आती है कि मेरे रभ ने मुझे से काया है कि एक हकुक अल्ला हैं और हखुक अबाद हैं तो यह यह हुद तो एम्बिलन्स भी हो सकती है वो कोई ओसा बंदा भी हो सकता है जो दो मिनिट से वहां खड़ा था इस इंतजार में कि मेरी लाइट ग्रीन हो तो मैं जाओं लेकिन मैं अपनी मूर्ट साइकलिया गारी भगा के उसके सामने से उसको रोक के चला गया और इसलिए चला गया कि मैं हकूक अला पूरे करने चारा हूँ तो अला ने मुझे जो समझ में आती है बात का कि मेरे और तर्मयाने दर्मयान जो हकूक है उसमें तो तुम्हें माफी भी हो सकती है और तौबा भी है और मेरे तर्मयाने और सेटल कर लेंगे लेकिन अगर तुमने हकूक अला बाद उससे माफी करके आना आखरत वाले दिन तो मैं समझता हूँ कि वी हाफ लॉस्ट फोकस आन दो बोस्ट इंपॉर्टन थिंग कि मेरी जिम्मेदारी क्या है तो जो अनकंडिशनल लव है उसका मतलब यह है कि मैं वो करूँ जो मैं समझता हूँ कि एक अच्छे इंसान को करना चाहिए फुल स्टॉप और मैं यह ना करूँ कि यार दुनिया कैसी है मसले मसाइल क्या हैं लोग एक दूसरे के साथ क्या कर रहे हैं मेरे साथ जवबत नमीजी कर रहा है मेरे साथ अच्छा सलूप नहीं कर रहा है मैं इसको मज़ा चखाना है तो फिर आप में खूब भी कहा रह गई तो अनकंडिशनल आप से मराद यह है कि जो चीज भी काईनात में आपको खूबसुरत लगती है और जो भी आपकी अच्छाई हैं वो नज़र आनी चाहिए और आप उसको सुभानालLAH कह सके draps करे किसको अप्रिशेट कर सक्फरिय। हम दुनिया में देने के लिए आएं लेने के ही नीए और अगर हम लेना लेने का मतलब ही कोई मुझे कोई मैं कोई मेंजे कोई मेरी तारीफ करें लेकिन हमें हमेरे मसले मसाइल क्यों है हमारे मसले मसाइल ये हैं कि हम क्रिटिसाइज जादा करते हैं एप्रिशेट बहुत कम करते हम तारीफ नहीं करते हम दिलासा नहीं देते हम उसकी खबरे नहीं पूछते उसको प्यार नहीं देते उसको एप्रिशेट नहीं करते अपना पढ़ जाते हैं बजाए उसका कॉंसेप्ट जो वो प्यार का इजहार कर रहा है कि ऐसे में बजाए उसकी तारीफ करें उसकी ग्रैमर उसकी इमला उसकी चीजों में बड़े-बड़े काले निशान लगा देते हैं यह थाबत करने के लिए मुझे तुछ से जादा आता है और कि बसके यह जो आप बात कर रहे हैं कि जो लूग क्रिटीस है जादा करते हैं अपरीश इसटेम में इसको कैसे onu स्टेंटन कर सकते हैं जी बिलकुल बिलकुल देखें अब ये बड़ी खूबसुरत आपने बात की अगर आप ये कहते हैं कि हम अपने आपको जो लोग इस घलत हैं में के हम जादा समझदार है क्योंकि वो भी बड़ा जबरदस्त एक फिलोसिफर का कौल है कि तो थिंग अफ की नहीं की लेकिन मैं ही कहना चाहता हूं कि हम जो सोचते हैं तो हमें सब लोगों को आप लोगों को भी और्डियंस को भी प्लीज हर रोज गिनके कम असकम दस लोगों दस लोग जो आपको मिलते हैं उनमें दो चार जमले उनको तारीफ जरूर करें मैं समझता हूं कि आप कि आपके लिए जिन्देगी में सब्सध़ाधा ऐहम बंदे जो हैं आपकी फेमलीनिए आपके बचे आपके प्रेंटों है और आपके खाराद को लीक्ष होंगे ये लोग आपके लिए जिन्दगी में बहुत ज्यादा इंपवर्टेंट है, तो फ्लीज, अप्रीशेट पीपल, फ्लीज एड्मायर पीपल, फ्लीज, उनकी तारीफ करें, फ्लीज, उनकी दिल-जोई करें, फ्लीज, उनकी होसलावजाई करें, ताके वो भी बहुत मजबूत और मुस्तैकम होके कम्यूनिटी की सर्विस कर सकें सर अगले चोटा पार्ट पर हमें आ जाते हैं सर एक वन लाइनर क्वेश्चन्स हैं वो यह कि हुज रोल मॉडल ऑफ मैकसबावी ते लिए इडी साब बहुत बड़े रोल मॉडल हैं ठीक है लोग दीन की बात भी करना चाहते हैं लेकिन मैं इनसानों की बात चूंके करना चाहरा हूं इसलिए पेगंब्रों की उस लेवल भी नहीं जाना चाहता लेकिन मैं समझता हूं के इडी साब बहुत बड़े रोल मॉडल हैं मेरे लिए इडी साब की मैं इसलिए भी कह रहा हूं का आपको जवाब भी दे दू के लाखों लोग हैं जिनकी वलदियत में अब्दुल सत्तार इडी लिखा हुआ है उस तमाम लोगों का सहारा बराज इनका वालिद नहीं था और ये नादरा वाले भी बड़ी खुबसूरती से इस बात को समझते हैं जानते हैं पलाइटली स्माइल करके अब्दुल सत्तार इडी लिख देते हैं क्या बात, यह रियर बिग कांट्रिपूशन, सर एक सियो की यह भी गलोबल रिसर्च कहती है कि एक सियो पर एनम को 50-60 बुक्स बढ़ता है और आपकी मचला अपनी तनी खुश्व लाइबरी यह किताबें यह और बुक लवर को तीन किताबें ऐसी पताएं जोनोंने अवर इन पर्ल ने मेरा खेल है, नहीं नहीं नहीं, वो है गुट तो बेटर तो गुट तो बेटर, वो किताब है, एक और किताब है जो के बहुत अच्छी है, जो मुझे पसंद है, उसका नाम है, रेचिड अफ दी अर्थ, यह लिखिए फ्रांस फैनन ने, यह अपनी जात को सम लेट हुई है, उफ्ताद गाने खाक के नाम से, हाँ, तो यह दो किताब हो गई, एक और जो किताब मैं समझता हूँ, बहुत अच्छी है, उसका नाम है, शक्ति गिवान ने किताब लिखी है, उसका नाम है विजुलाइजेशन, एक तो आप बात करते हैं, बियॉंड रॉ सर, मुझे ये बताइए कि सक्सक्स को मैक्स बावरी कैसे डिफाइन करते हैं, यो रियूर रेसिप्ली यो सक्सक्स, ये ना बड़ा इंटरस्टिंग सवाल है, और यकीना मैं इसके बारे में बात भी करना चाहता हूँ, और ये इंटरस्टिंग इसलिए है, कि मेरे नजदी ये इसलिए हैं, आपने जिनदगी आप की आपकी करोना वारिस के हवाले से भी बात कर लें, हम सब लोगों ने ना, हम सब लोगों ने एक दिन डेथ बैड के उपर होना है, ठीक है, जब हम डेथ बैड के उपर हैं, तो तो इन्सानों को नए उस वोक्ष हम चाहते हैं कि हम इन्सान हमारे बारे में जूट नो बोलेए तुन्कि अगर हम इन्सानों से जूट बलवा रहे होंगे अपने डेथ बैड के ओपर तो भी हमारी बहुत बड़ी कमजोरी है तो मैं कुछे ए हम पूछे मेरे बचे का औ मेरी वीगंप का अगर और ला ना करे कि ऐसा हो कि बड़ों को जाके छोटों को दफनाना पड़े हम यह भी दौा मांगते हैं तो यह मैं समझता हूं हमारे नजीख मेरे नजीख जा है वो सकसेस की एक इंडिकेटर है आइडीयो ऑफैस्ट मैंस आपीनेस है यू अबल तो डो ख़तो हो डू और जो אלओ घूर मैंसफ घयरो चाहता है कोब जो लुद्व का इंडिकrias और को अस्ठी का प्ते है पर बगाल किसी को नुकसान खाई बगार काुशा ona कीजा प्रूटिलाइज किये, आप जिन्दगी में वो चीज़ें कर लें, जो अपनी वैलियूस को आप होल्ड करते हुए, वो तमाम चीज़ें कर लें, जो आप करना चाते हैं जिन्दगी में आपने तो आज़कल जो बड़ा चल रहा ही नहीं के पूछा के शाधी से पहले आप क् दिल करता था उभी करता था So marriage ने शार सिर्थ मेरगे का क्या है मेरफिया है मेरफिया है के वह बात वहीँ आ जाती है मैरफिया है कि marriage दो लोगों के दर्मयान होती है और अगर हम थोड़ी देर के लिए ये बूल जाएं के I am looking for the right person और focus इस बात पर करें कि I want to be the right person तो बहुत मसले हाल हो जाएंगे क्या बात है सर सर इसी तरह मारा question है decision making पे मैक्स बाबरी ने जिन्दगी में जो CEO का सबसे बड़ा challenge होता है वो difficult decision जासे आपने हुदी बताया कि उसकी जिमादारी को कबूल करना है decision leadership पे है तो मैक्स बाबरी ने अपने जिन्दगी में one, two, three difficult decision लिए कौन कौन से मैं एक गरीब घर से मेरा तालुक है मतलब हम नहीं सॉरी मैं एक बड़े अमीर घर से हूँ लेकिन हमारे पास माशी वसाइल बहुत कम थे क्योंकि हमारत गुर्बत मेरा ख्याल है value से भी होती है और upbringing से भी होती है तो उससे भी होती है लेकिन माली वसाइल कम थे तो वालदैन ने मेरे मैं अकेला बेटा हूँ है, मेरी एक बहन है तो जो कुछ भी मेरे वालदैन के बस में था और उने पुझी जमा पुझी लगा के तो मेरी तालीम पे लगा दिया तो मैं फिर जब मैं 27 साल का हुआ तो मुझे एक European खातून जो थी वो बहुत अच्छी लगी और आपने पूछा भी शादी का बताएं तो उससे फिर प्यार हो गया अंधि के लगे है करेंगे बेगम बहुता प्त चाएंगी खिर आपकी शादी हुई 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 है तो आप एक मिनट के लिए भी ना सोचियेगा कि आपकी बेगम को पूरी तरह पता है कि आपको उसे महबत है के नहीं है बेगम को हर चीज पता होती है अगर आपको किसी और से भी बाद में हो गई है तो वो भी बेगम को पता होती है तो ठीक है लेकिन एनिवेज तो एक तो यह था कि मैंने अपने वालदाइन को काइल किया कि जी मुझे इजाज़त दें और उनको काइल किया और हमारा डिसकेशन हुई और बातचीत हुई तो मेरे वालदाइन मान गए मेरी बात तो मैं समझता हूं एक यह इंपॉर्टेंट इंटरस्टिंग डिसीशन था दूसरी बात यह थी कि मैं क्रिकट का बहुत अच्छा खिलाड़ी था बहुत अच्छा खिलाड़ी था और मैं स्कूल में टीम में था सब कुछ था लेकिन वालेट साब ने मुझे का कॉलिज में जब आया गर्मन कॉलिज में तो वालेट साब ने का कि क्रिकट नहीं खेली एक तो तो मैं अजाज़त दे दे कि psychology पढ़ लो जो कि मैं इंजनियर बन सकता था और मैंने का निया साइकोलोजी पढ़ नहीं तो ये decision मुख्किल था कि मैं ना खेले हूं मैंने नहीं खेली लेकि मेरा खौब था कि मैं भी पाकिस्तान टीम का कलर पैन के कभी चलता तो मुझे अच्छा लगता तो फिर 2012 में मुझे मुझे मौका मिला कि मुझे पाकिसान क्रिक्ट टीम इंडिया अपने साथ ले गई और मेरे पास वो बलेजर है और मैं पाकिसान का कलर पैन के चल सकता हूं हाँ तो दो खौब दो खौब थे यह मेरे एक बच्पन हो खाब था जब टीचर पढ़ा रही थी के स्वीडन के लोग बहुत अच्छे और खूबसुरत होते हैं तो आह निकली बारा साल के लड़के से काश मेरी भी स्वीडन के किसी लड़की से शादी हो जाए तो भी विरा अपनी मसाइल के हल के लिए कुंज तीन चार मसाइल से सुसाइटी में बहुत जाता है जो बहुत जादा लोग लोगों को जूरुरत भी है और लोगों का जो फियर है के तो गो तो दा प्रफेश्टनल सीकिंग कांसलिंग है तरपी फॉन आप पीपल लाग यूसर को क्या सिंचऱ मसाइल हैं जो एक 바zt आथे हैं एक तो जनली ये है के लोग किसी ने किसीज़ा से मायूस हो जाते हैं और जब मायूस हो जाते हैं तो थोड़ा सा नेगिटिवली सोचना शुरू कर देते हैं और वो अपनी जात की और अपनी सलाहियतों की एहमियत को अपनी नजरों में कम कर देते हैं और अपने वसाइल और अपनी सफारिश और अपने दूसरे जो रिसोर्स हैं जो उनको जादा एहमियत देना शुरू कर देते हैं यह एक बड़ा नेगटिव थार्ट प्रॉसेस है और वो अगर जिन्दगी में किसी ऐसे मकाम पर भी पहुंच जाते हैं जहां पो जाना चाते हैं लेकिन किसी ऐसे तरीके से पहुंचे हैं जो उनको लगता है कि सही नहीं है तो भी उनकी सेलफ एस्टीम जो है वो है हमारे रिष्ट़ाने करीम ही रिष्टा है बेगम है मुलाजम है हल्पर है घर को सारे लोग ए तो अगर आपके अंदर एंगर Фञजब भड़ाव है और आपके साथ समझते हैं का आप जाती हैं को आप हरे एक साथ एंग्री रहते हैं हरे की जदगी को अजड़ाब में बटाल देते हैं हरे की बात को मुश्किल समझते हैं और एक मुश्मिल शक्स बन जाते हैं तो वह हम तो दुनिया में देने के लिए Hah ठीसरी बात यह कि यार बात यहуждके कि accept कर लेनी चाहिए reality जैसे करो ना वाइरस है Carmoke कर लेना चाहिए कि है और इसमें एक्स नंबर आफ पीपल मर जाएंगे और इसमें मैं भी शामिल हो सकता हूं अगर ऐसे ही लिखा हुआ था चलो ठीक है लेकिन मैं इस लिए नहीं मरूंगा कि मुझे जो पता था कि मैं अपनी अपनी हिफाज़त मुझे करनी चाहिए मैं वहाज़त ना करूं किसी चैलेंज को मैं रेल की मुझे पता है कि रेल की पत्री पर आप लेड़ जाएंगे और सौछ जाएंगे और ट्रेन आपके घुज़ उपर से घुज़रेगी तो आप मर जाएंगे बाए जितना मर्स ही मैं कहता हूं कि या जिन्दगी मौ जिसमें हम लॉंग टर्म गोल्स को जाएंगे बजाए शॉट टर्म फ्लेजर सीखिंग गोल्स को उसी को मिचूरिटी कहते हैं कि मिचूर डिसिजिशन है चाइना ने बड़ा सख्त मिचूर डिसिजिजन लिया कि नहीं लोगों को घरों से निकलना ही नहीं देना चाहिए क मैं समझता हूं कि हमें अगर कोई पेशिंट है तो हमें उसको डिगनिटी के साथ सर्फ करना चाहिए मैं अपने मीडिया से भी कहना चाहता हूं कि प्लीज लोगों के नाम लोगों के घर जाके बाहर कैमरे काड़े करके यह मत चीख-चीख के कहें कि एक और करोना का पेशि मिल गया उसकी integrity उसकी जात उसकी personality उसकी एहमियत प्लीज सेफ़गाड करें responsible citizen responsible media के तोर पे आप किसी की माँ बहन को किसी की बेटी को क्यों नाम ले ले के कह रहे हैं के फलानी की बेटी है फलानी जगा है फलानी हस्पताल में इतनी देर लगी घर से बाहर निकल और प्लीज स्टेट से भी जिम्मेदारी कह रहा हूं मैं यह secretary साहब और health secretary साहब और chief secretary साहब यह आपकी मेरे बच्चे भी हो सकते हैं please be dignified, please be respectful, please deal in a way that Pakistan is seen in the world as a more responsible and dignified country हम सब लोगों के लिए opportunity a मौका है कि हम अपने आपको zero stage के ओपर ले जाएं और दोबारा से एक बहुत organized systematic planned तरीके के साथ अपने आपको लेके चलें transparency और चीज़ में जो वसाइल हैं जो चीज़ें हर citizen के लिए available हो अमरा के लिए और वज़रा के लिए मुक्तलिफ facilities हो और गरीब लोगों के लिए मुक्तलिफ facility हो तो हम ये तो अजाब पैदा कर लेंगे इस मुल्क में अपने लिए आप बहुत सदा majority में नहीं है majority में आम श समसाइटी में बह Blair a इस ए और इसल्डा बागाने के और और गयर को मैंच करने के और अगिअजर तरीका है और सबसे अच्छा तरैका हो और ढूट मैं समझते हो सही है वो कि gagner गुज़र करतें माफ़ करतें लोगों और गिल्ट जो है वो इसलिए होता है कि अगर मेरे अब दिल में बात बिढ़ा लेते हैं कि मैं और ख्याल था कि फला बंदा है मैं फलाइक में फलाइका मिंड़ा घू wow का मुझे मैंने सोच ले यह तो मेरी इज़त नहीं करता है तो मुझे і खर शोर्स इजशने दो अमाने साथ इस से ग자 यूषिस सकता है इस साथ खोवजदा करें मेरी साम ये मुह मुह ही नहीं खोलना चाइए तो मेरा तो तरगया चाल माफ करदें। फायदा फायदा सबसे बड़ा यहां को आप अपर अपृ अपने आप को भी माफ करने कि और अगर आप दूसरों को माफ नी करते और आप आप पुछ था आगा मैं टाकट ही चाह जाँ मैं बंदेर अखना मैं चीफ सेकेटरी बाज़ा हूँ मेरे चार गुंडे वाकफ हो तो मैं अगर आपके जिन्दकी को मकसद ही यह बन गया है तो पिर तो आप अपनी जिन्दग जो मिरासाग लेके चलता है हम उसको मिराषी कहते है जो काम करता है तो हम कमी कहते है तो I think we must get out of this colonial way of looking at ourselves, we must see that our civil servants are great people, most educated, highly talented, most capable people that we have is our civil servant and I think we must have faith in our civil service that they will serve humanity, they will serve Pakistan, उनके बगार हो नहीं सकता, पुलिटिकल लोग जो हैं हो सकता है हमके अपने एजंडाज हो, naturally political लोग भी चाहते हैं कि हम कौम को सर्व करें ताके रीलेक्ट हो, लेकिन हो सकता है कि बाद लोगों को पूरी तरह इस बात की समझना हो और वो सोचते हो कि हमें मिनिस्ट्री चाहिए या हमें वजारत and so we stand in the rows of civilized nations and this coronavirus is a god-given opportunity for us to display how remarkable and wonderful we really are. Sir, last question, आज के हवाले से गें, आपने ये आठवाँ आपका last question है. Sir, values जो है, जो ethical dilemma है, जिसमें society यहां बनती है, माचरे बिगड़ते हैं, खत्म होते हैं, तबाह हो जाते हैं, values को कैसे inculcate किया जाए, ethics को कैसे लेया जाए, कुंके तालीम में तो सिरफ ए जीपीय रह गया, डिग्रिया रह गयी, और values और जो तरभियत का अंसर था, training, learning का खत्म हो गया, how we can rebuild the society through creation of values in our society? I think, basically, education system is important है, दो इसकी जवाब है, एक तो इसका short जवाब है, short जवाब है कि एजासाब, आप मैं हम खुद वो value practice करना शुरू करते हैं, जो values हम अपने साथियों में लोगों में देखना चाते हैं, we should inspire people, we should not prescribe कि ये value है, ये सही है, ये गलत है, अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तानी लोग traffic laws को follow करें, तो please follow करना शुरू कर दें, आप लोग अगर हम चाहते हैं कि हम लोगों को self-esteem बेतर करें, तो appreciate करना शुरू कर दें, so we serve, we give, हम कुर्बानी दें, एक ये बात, दूसरी बात ये है कि जब तक हमारा primary school teacher doctor की तंखा के बराबर, तंखा नहीं लेता, हमारे बचे हील नहीं हो सकते हैं, तो we must have the highest salaries for our primary school teachers, and we must invest in education, and if our children, if our population is highly educated, we can conquer anything and anyone. Sir, thank you very much, Max, I am thank you very much, आपने देखा हो कि हमनी करोना वारे से लेकर एक जो रोसमारा के issues है, जर्नल लोगों के, लेकिन अकर आप मैं कन्कुलूड करूं, Max की गुफ्टगू का खुलासा अगर बियान करें, तो we are here to serve, हमारा जो पदाइश का purpose है, कि हम why we are on this planet on this earth, वो है how to serve others, हमने लोगों को देना कैसे है, लेना कैसे नहीं है, second forgiveness, हमें माफी मांगना और माफ करना सीखना है, यही जिनकी का हासल है, और number four, three, जो सबसे important चीज़ है, हमें एक unconditional love की तरफ जाना है, हमें लोगों को एक बड़ा जर्फ दिखाना है, जो बड़ा अजमी होता है, वो जु हैं, हमारे decision makers हैं, कि हो अगर इस वकर इस घड़ी में इस opportunity जिसको नो ने करोना वार्स का opportunity बड़ा, जिसका क्राइस का जो Chinese में translate किया जाते है, उसका मतलब है time to change, तो यह time to change है, यह opportunity है कि हम अपनी society में यह कमने discipline लेके आएं, हम एपनी सफाइक के लेकर पकूक Allah के तरफ जाएं, ताकि हम उसके पापन्त हो, तो हम बहुत बड़ी एक अधीम कौम बन के उपर सकते हैं, इसका final version आप देखिएगा management house के page पे देखिएगा, youtube पे देखिएगा, CEO today के नाम से आपको मेंस हैगा, इसका final version होगा of the interview, thank you very much, stay safe and stay blessed, Allah Hafiz.